नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम लोग भारत के राष्ट्रपति के बारे में चर्चा करेंगे। इसमें अपन अलग अलग कक्षाओं में उनके जो पद हैं और जो कार्यकाल है, वेतन, भत्ते, योग्यता, चुनाव की जो प्रक्रिया है, इन सब चीज़ों पे अलग अलग कक्षाओं में चर्चा करेंगे। भारतीय संविधान में कहा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा, संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होंगी तथा वह इसका प्रयोग संविधान के अनुसार स्वयं तथा अधीनस्थ पदाधिकारियों के द्वारा करेगा। इस प्रकार जो संघीय कार्यपालिका उसमें राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद है, उनको शामिल किया गया है। राष्ट्रपति कार्यपालिका का औपचारिक प्रधान होगा और मंत्री परिषद कार्यपालिका की वास्तविक प्रधान होगी। भारतीय संघ की कार्यपालिका के प्रधान को राष्ट्रपति का नाम दिया गया है। यद्यपि कार्यपालिका के प्रधान का ये नामांकन अमेरिका का जो संविधान है उसके समान है, लेकिन भारतीय राष्ट्रपति के जो कार्य हैं, शक्तियाँ हैं, वो अमेरिका के राष्ट्रपति के समान नहीं है। अमेरिका की अध्यक्षात्मक व्यवस्था में कार्यपालिका का वैधानिक प्रधान ही वास्तविक प्रधान होता है, लेकिन भारत में ब्रिटेन जैसी संसदात्मक व्यवस्था को अपनाया गया है, जिसके अंतर्गत कार्यपालिका का एक वैधानिक प्रधान होता है और दूसरा वास्तविक प्रधान होता है। राष्ट्रपति भारतीय संघ की कार्यपालिका का वैधानिक प्रधान है और वह भारतीय संघ में उसकी स्थिति अमेरिकी राष्ट्रपति के स्थान पर ब्रिटिश का जो सम्राट है उस प्रकार है। अब हम देखते हैं कि कौन व्यक्ति है वो राष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकता है, या इसको हम यूँ कह सकते हैं कि भारत के राष्ट्रपति के पद के लिए क्या क्या योग्यताएँ निर्धारित की गई हैं। इसमें बताया गया है सबसे पहले कि वो भारत का नागरिक होना चाहिए, उसकी आयु 35 वर्ष पूरी हो चुकी हो, वह लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो। इसके अतिरिक्त ऐसा कोई भी व्यक्ति जो भारत सरकार, राज्य सरकार या किसी स्थानीय सरकार के अंतर्गत पदाधिकारी हो, राष्ट्रपति के पद का उम्मीदवार नहीं हो सकता है। इस संबंध में संघ के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्य के राज्यपाल और संघ अथवा राज्य के मंत्रियों को सरकारी अधिकारी नहीं समझा जाएगा। राष्ट्रपति भारतीय संसद अथवा जो कि लोकसभा, राज्यसभा से मिलकर बनी हुई है, इसके अलावा राज्यों के विधानमंडल के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होगा। यदि निर्वाचन के पूर्व वह इसका सदस्य है तो निर्वाचन की तिथि से उसका जो स्थान है उसको खाली समझा जाएगा। राष्ट्रपति अपने कार्यकाल की अवधि में या अन्य वेतनभोगी पद है वो ग्रहण नहीं कर सकता है।
भारतीय संघ के इस सर्वोच्च पद के लिए इतनी कम योग्यताओं का होना आश्चर्य का विषय हो सकता है, लेकिन संविधान निर्माताओं ने जानबूझकर ऐसा इसलिए किया कि भारत का जो प्रत्येक नागरिक है, वो इस उच्च पद को प्राप्त करने में समर्थ हो सके। ये व्यवस्था जनतंत्रात्मक सिद्धांतों के अनुकूल भी है। व्यवहार में इस पद पर केवल वही व्यक्ति निर्वाचित हो सकेगा जिसे देश का बहुत अधिक सम्मान प्राप्त हो। राष्ट्रपति का निर्वाचन की अगर हम बात करें तो उसमें राष्ट्रपति के चुनाव के लिए अप्रत्यक्ष निर्वाचन की पद्धति को अपनाया गया है और ये चुनाव एकल संक्रमणीय मत पद्धति के आधार पर होता है। वह पद्धति इस प्रकार है, उसको हम देखें कि अप्रत्यक्ष निर्वाचन क्या होता है। राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से ऐसे निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाएगा जिसमें संसद के दोनों सदनों के सदस्य, संसद जो कि लोकसभा और राज्यसभा से मिलके बनी है। दूसरा, राज्य विधानमंडलों और सत्तरवें संवैधानिक संशोधन के अनुसार संघीय क्षेत्रों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य इसमें सम्मिलित होंगे। राष्ट्रपति निर्वाचक मंडल में राज्यों की विधानसभाओं और अब संघीय क्षेत्रों की विधानसभाओं को इसलिए सम्मिलित किया गया है कि राष्ट्रपति न केवल केंद्रीय शासन परंतु संपूर्ण भारतीय संघ का प्रधान होता है। संविधान सभा में पंडित नेहरू ने कहा था कि राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में संघीय संसद के साथ साथ राज्यों के विधानमंडल के सदस्यों को सम्मिलित कर इस बात का प्रयत्न किया गया है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन दलीय आधार पर न हो और संघ के इस सर्वोच्च पद को वास्तविक रूप में राष्ट्रीय पद है उसके रूप में वो प्राप्त हो। एकल जो संक्रमणीय पद्धति है उसकी हम बात करें तो संसद और राज्यों और संघीय क्षेत्रों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों द्वारा राष्ट्रपति का चुनाव आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार, जिसको हम एकल संक्रमणीय मत, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट कह सकते हैं, द्वारा होगा। इस चुनाव में मतदान गुप्त मतदान द्वारा होगा और चुनाव में सफलता प्राप्त करने के लिए उम्मीदवार के लिए न्यूनतम कोटा प्राप्त करना आवश्यक होगा। न्यूनतम कोटे की व्यवस्था इसलिए की गई है ताकि स्पष्ट बहुमत प्राप्त होने पर ही एक व्यक्ति को राष्ट्रपति का पद है वो प्राप्त हो सके। इस व्यवस्था से ही वह इस पद के अनुकूल सम्मान का पात्र हो सकता है। इस पद्धति के अंतर्गत प्रत्येक मतदाता के द्वारा अपने मतपत्र में उतनी ही पसंद व्यक्ति की जा सकती है जितनी संख्या में राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार होते हैं। सर्वप्रथम पहली पसंद या प्रथम वरीयता के मतों की गणना की जाती है। यदि पहली पसंद के मतों की गणना से किसी उम्मीदवार को चुनाव कोटा यानी मतदाताओं का स्पष्ट बहुमत प्राप्त हो जाए तो दूसरी पसंद के मतों की गणना नहीं की जाती। लेकिन यदि पहली पसंद के जो वोट हैं उनकी गणना से किसी भी उम्मीदवार को कोटा प्राप्त न हो तो क्रम से दूसरी और तीसरी पसंद के जो मत हैं उनकी गणना की जाती है। तो इस प्रकार ये चुनाव की प्रक्रिया को लेकर संविधान में व्यवस्था की गई है। धन्यवाद विद्यार्थियों।